नमस्कार दोस्तों, I hope you all are doing well. आजकल आईपीएल की काफ़ी खबरें चल रही हैं, तो हमने सोचा एक आईपीएल पर वीडियो बनाया जाए। इस वीडियो में आपको आईपीएल क्या है, उसके नियम, शुरुआत कब हुई, इसके विषय में जानकारी मिलेगी। I hope you enjoy my video. Please like, share and subscribe my channel. IPL क्या है? आईपीएल इंडियन प्रीमियर लीग एक टी ट्वेंटी मैच है। इस लीग को प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है और इस लीग में भारत सहित अन्य देशों की टीमें भी भाग लेती हैं। आईपीएल की क्रिकेट टीमें भारतीय शहरों या राज्यों को रिप्रेजेंट करती हैं। इन टीमों में ही पूरी लीग के मैच होते हैं। जो टीम लगातार जीत दर्ज करती रहती है वह अंत में फाइनल तक पहुंच जाती है। फाइनल में टीम को पहुंचने के लिए उसका स्कोर बोर्ड सबसे अधिक होना चाहिए। जो टीम फाइनल में जीत दर्ज करती है उसे ही आईपीएल का विजेता घोषित किया जाता है। तो यदि आप भी आईपीएल क्या है, उसके शुरुआती नियम, इसके विषय में जानना चाहते हैं तो ये चैनल आपको फ्री में जानकारी दे रहा है। So please like, subscribe my channel and my video to appreciate my work. तो हम जानते हैं आईपीएल क्या होता है। What is Indian Premier League. IPL को क्रिकेट का महाकुंभ कहा जाता है। आईपीएल में भारत के अतिरिक्त अन्य कई देशों के भी क्रिकेट खिलाड़ियों को सम्मिलित किया जाता है। सामान्यतः इसका आयोजन अप्रैल मई महीने में किया जाता है, परंतु कोरोना के कारण इस वर्ष में काफ़ी चेंजेस दिखे। आईपीएल के कारण क्रिकेट जगत भारत के तरफ एक नए विश्वास से देखता है। आईपीएल में कई टीमें होती हैं। इन टीम के मालिक विश्व के सबसे अच्छे से अच्छे खिलाड़ी को अधिक से अधिक रुपए देकर अपनी टीम में सम्मिलित करना चाहते हैं। प्रत्येक मैच का टीवी प्रसारण किया जाता है और आजकल YouTube पर भी प्रसारण देखने को मिल रहा है। टीवी प्रसारण से हजारों करोड़ों रुपए की आय होती है। आईपीएल से भारतीय अर्थव्यवस्था को बढ़ाने में सहायता होती है। नए नए क्रिकेट खिलाड़ियों को आईपीएल के कारण ही मौका मिलता है, जो जाकि बाद में भारत की क्रिकेट टीम में शामिल किए जाते हैं। क्रिकेट पसंद करने वाले लोग जिस प्रकार से वर्ल्ड कप को तरजीह प्रदान करते हैं, उसी प्रकार से वह प्रत्येक वर्ष आयोजित होने वाले आईपीएल को भी तरजीह देते हैं। आईपीएल की शुरुआत कहाँ से हुई और कब हुई? स्टार्टिंग ऑफ आईपीएल, जैसा कि हम जानते हैं इंडियन प्रीमियर लीग का प्रारंभ 2008 में किया गया था। आईपीएल का संचालन भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के द्वारा किया जाता है। प्रत्येक वर्ष इसमें टीमों की संख्या अधिक और कम होती रहती है। वर्तमान में जैसा कि हम देख रहे हैं, आगे वीडियो में बताया जाएगा, टीमें काफ़ी सारी हैं, यह सभी इस टूर्नामेंट में भाग ले रही हैं। इंडियन प्रीमियर लीग को शुरू करने का श्रेय ललित मोदी को माना जाता है। ललित मोदी ही 2008 में इस लीग के फाउंडर और पूर्व कमिश्नर थे। रूल्स ऑफ आईपीएल, जैसा कि आईपीएल के भी कुछ नियम हैं। आईपीएल के नियम के अनुसार एक टीम के द्वारा पाँच विधियों से खिलाड़ियों का अधिग्रहण किया जा सकता है। इसके लिए वार्षिक नीलामी का आयोजन किया जाता है। इसको खिलाड़ियों पर हस्ताक्षर, घरेलू खिलाड़ियों पर हस्ताक्षर करके नवोदित खिलाड़ी हस्ताक्षर करने के प्रतिस्पादन वार्षिक नीलामी के द्वारा किया जाता है। एक टीम में सोलह खिलाड़ी, एक फिजियोथेरेपिस्ट और एक कोच को चुना जाता है। टीम चुनते समय अंतिम में चार विदेशी खिलाड़ियों को चुना जाता है। अंतिम रूप से खेलने वाले चौदह भारतीय खिलाड़ियों को प्रत्येक टीम में सम्मिलित होना अनिवार्य है। बीसीसीआई के द्वारा अंडर ट्वेंटी ट्वेंटी टू, अंडर बाईस से छः खिलाड़ियों को शामिल किया जाता है। प्रत्येक टीम में कम से कम न्यूनतम एक खिलाड़ी होना चाहिए। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई के द्वारा इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल में कई नियमों में परिवर्तन किया जा रहा है। बीसीसीआई के द्वारा अगले संस्करण में पावर प्लेयर का नियम शुरू करने का विचार किया जा रहा है। इस नियम से टीम के द्वारा मैच में कभी भी विकेट गिरने के बाद या ओवर समाप्त होने के बाद खिलाड़ी को बदला जा सकता है। इसका अंतिम निर्णय आईपीएल गवर्निंग काउंसिल की बैठक में हो रहा है। इस नियम के द्वारा टीमों को अंतिम ग्यारह के बजाय पंद्रह खिलाड़ियों को चुनना होगा, जिससे जब खिलाड़ी बदलने की आवश्यकता हो पावर तो पावर प्लेयर के द्वारा इन्हें बदला जा सके। काफ़ी सारी टीमें जैसे कि आठ टीमें इसमें हमने देखी हैं। टीम का नाम RR Rajasthan Royals, K X I P Kings Eleven Punjab, DC Delhi Capitals, K K R Kolkata Knight Riders, M I Mumbai Indians, R C B Royal Challengers Bangalore, S R H Sunrisers Hyderabad, C S K Chennai Super Kings. IPL के इतिहास के बारे में अगर बात की जाए तो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई के द्वारा आईपीएल का पहला टूर्नामेंट सन 2008 में खेला गया था। इसको स्पॉन्सर डीएलएफ के द्वारा किया गया था। डीएलएफ के पास वर्ष 2012 तक आईपीएल की स्पॉन्सरशिप थी।
वर्ष 2013 में आईपीएल की स्पॉन्सरशिप पेप्सी के पास चली गई थी। इसके टेक ओवर करने के लिए पेप्सी के द्वारा करीब बहत्तर डॉलर मिलियन का भुगतान किया था। वर्ष 2015 में आईपीएल की sponsorship Chinese smartphone maker Vivo एक कंपनी के पास चली गई थी। यह कॉन्ट्रैक्ट दो वर्ष का था, इसलिए वीवो के द्वारा 2015-16 में भी इसकी स्पॉन्सरशिप की गई थी। अगर हम इधर प्राइस की बात करें आईपीएल में तो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई के द्वारा इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल के खर्चे में कटौती कास्ट कटिंग कॉस्ट कटिंग की गई है। विजेता और उपविजेता टीम को मिलने वाली इनामी राशि को आधा कर दिया गया है। यह कटौती 2019 की तुलना में की गई थी। पूर्व में आईपीएल चैंपियन टीम को 20 करोड़ रुपए इनामी राशि प्रदान की जाती थी। अब विजेता टीम को 10 करोड़ की राशि प्रदान की जाएगी, ऐसा सुनने में आ रहा है। आईपीएल की उपविजेता टीम को 12 करोड़ 50 लाख रुपए दिए जाते थे। अब इसमें कटौती करने के बाद कुछ अलग नियम सुनाई दे रहे हैं। क्वालिफायर में हारने वाली दो टीमों में हर टीम को अब चार हजार चार करोड़ सैंतीस लाख पचास हजार रुपये दिए जाएंगे। आईपीएल के नियम दिन ब दिन हर साल बदलते रहते हैं। जेड प्लस सुरक्षा, जहां यहाँ आपको आईपीएल के विषय में जानकारी दी गई है। यदि आप इसमें से किसी भी जानकारी से संतुष्ट नहीं हैं तो आप कमेंट में करके मुझे अपने सुझाव बता सकते हैं। मैं आपके सुझावों को काफ़ी गौर से लूँगी और उसमें अपने चेंजेस लाने में हेल्प करूँगी। I hope you enjoy my video and I will make more videos related to IPL in future. Thank you and appreciate my work if you find it suitable. Thank you very much. धन्यवाद।